नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel INFO ACADEMY पर। और आज की इस वीडियो में आप एक ऑफलाइन Application Form को किस प्रकार से भरेंगे वह सारी जानकारी आप इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त करेंगे। इससे पिछली वीडियो में आपने देखा था हेडक्वार्टर ईस्टर्न कमांड के जो Command Hospital है Kolkata में स्थित है, उसके द्वारा विभिन्न प्रकार की ट्रेड्स के जो डिफेंस सिविलियन स्टाफ होता है उसके लिए ऑफलाइन एप्लीकेशंस इनवाइट की गई थी। उन वैकेंसीज में बार्बर, वार्ड सहायिका, सफाई वाली, एलडीसी, ट्रेडमैन मेट इत्यादि की पोस्टों के लिए ऑफलाइन एप्लीकेशंस इनवाइट की गई थी। उस भर्ती के लिए आपने ऑफलाइन Application Form को किस प्रकार से भरना है वो सारी जानकारी आप इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त करेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करते रहें ताकि आपको भर्तियों से संबंधित जितनी भी सूचनाएँ हैं वो सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से मिलती रहे। चलिए देखते हैं इस फॉर्म को किस प्रकार से भरेंगे। ये एनेक्सचर ए लिखा है, जैसे कि आपकी वीडियो स्क्रीन पर एक फॉर्म दिखाई पड़ रहा होगा, Application Form है। इसकी सबसे पहली लाइन है application for the post of dash. इसमें आपने उस पोस्ट का नाम लिखना है जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं। यदि आप सभी पोस्टों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं और सभी के लिए एलिजिबल हैं तो सभी पदों के लिए आपको अलग-अलग आवेदन पत्र अपना जो है Application Form जो है वो आपको भरना होगा। Application for the post of में आप लिखेंगे वार्ड सहायिका, सफाई वाली, टीममेट, जो भी पद के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं कोई एक पद का नाम लिखेंगे। इसके बाद है रेफरेंस Employment न्यूज़पेपर। इसमें मैंने पहले से भर रखा है Employment न्यूज़। आपको ये फार्म इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। एडवर्टाइजमेंट नंबर मैंने पहले से लिख रखी है और Employment न्यूज़ की डेट 30 अप्रैल से लेकर 6 मई 2022 का जो एम्प्लॉयमेंट, अ, न्यूज़पेपर है उसमें ये पब्लिश हुआ है। और इसके बाद लिखा है to the commandant command hospital EC Eastern Command Alipore Kolkata seven triple zero two seven West Bengal. इस पते के ऊपर ही आपने अपना Application Form जो है वो Registered Post के या स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजना है। अन्य कोई माध्यम बताया नहीं गया है कि जिसके माध्यम से आप अपना Application Form भेज सकें। अ, आपके राइट हैंड साइड पे एक बॉक्स बना है, इस बॉक्स में आपने एक फ़ोटो पेस्ट करनी है और, अ, दो फोटो आपने इस फॉर्म के साथ एडिशनल लगानी होंगी। और फ़ोटो पेस्ट करने के बाद आपने तीनों फोट-, फोटोएं जो हैं वो आपने सेल्फ अटेस्टेड कर देनी है। पॉइंट नंबर एक के बाद, अ, एक के ऊपर आपने फुल नेम लिखना है। कैंडिडेट ने अपना फुल नेम ब्लॉक लेटर्स में इंग्लिश में लिखेंगे, कैपिटल लेटर्स में और हिंदी में भी अपना नाम लिखेंगे। पॉइंट नंबर दो के ऊपर मदर और फादर का नाम आप लिखेंगे और जो भी आप डिटेल डालें अपना नाम, मदर फादर का या डेट ऑफ बर्थ, वो वही डिटेल डालें जो आपके 10वीं कक्षा के प्रमाण पत्र में दी गई है। वही स्पेलिंग लिखें, वही डेट ऑफ बर्थ लिखें। पॉइंट नंबर तीन के ऊपर भी आपने डेट ऑफ बर्थ लिखनी है, आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है। डेट ऑफ बर्थ का विशेष तौर पर एक ध्यान रखें कि जो भी आप डेट ऑफ बर्थ मेंशन करें वो आपके 10वीं कक्षा के प्रमाण पत्र में जो दी गई है वही लिखें। पॉइंट नंबर चार के ऊपर आपने अपनी एज की कैलकुलेशन करनी है कि आप कितने वर्ष, कितने महीने और कितने दिन के हैं। एज की जो कैलकुलेशन है इस भर्ती की अंतिम तारीख को करनी है। अंतिम तारीख है 14 जून 2022।
14 जून 2022 को आपकी आयु जो है वो कितने वर्ष, कितने महीने और कितने दिन की है। पॉइंट नंबर पाँच के ऊपर आपने कैटेगरी के ऊपर टिक करते हुए लिखना है कि आप जनरल से हैं, ओबीसी, एससी, एसटी या इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से हैं, फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं या एक्स सर्विसमैन है, वो आप मेंशन करेंगे। और इसके बाद है are you applying under ex serviceman, यदि आप एक्स सर्विसमैन हैं तो येस लिखेंगे, नहीं है तो आप नो लिख देंगे डैश के बाद। पॉइंट नंबर छः के ए और बी में आपने नेशनलिटी में आप इंडियन लिखेंगे और बी में आप रिलीजन में आप लिखेंगे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, क्रिश्चियन, जो भी आपका धर्म है वो आप यहाँ मेंशन कर देंगे। पॉइंट नंबर सात के ए और बी में कम्युनिकेशन एड्रेस और परमानेंट एड्रेस लिखना है। कम्युनिकेशन एड्रेस में आपने अपना हाउस नंबर, विलेज का नाम, पोस्ट ऑफिस, तहसील, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, पिन कोड और मोबाइल नंबर ज़रूर लिखना है। इस प्रकार से आपने अपना एड्रेस पूरा कंप्लीट कर देना है। दोनों एड्रेस आप कंप्लीट करेंगे, कम्युनिकेशन और परमानेंट एड्रेस। इसके बाद सात के जो सी है उसमें आपने ईमेल आईडी आपने मेंशन करनी है। पॉइंट नंबर आठ के ऊपर आपने एकेडमिक, टेक्निकल, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन का विवरण देना है, जैसे दसवीं, बारहवीं, ग्रेजुएशन, एनी अदर क्वालिफिकेशन जो भी है वो किस वर्ष में आपने पास की है, किस यूनिवर्सिटी से आपने पास की है और आपकी परसेंटेज क्या है और क्या डिवीज़न आपकी रही है। पॉइंट नंबर नौ में एक्सपीरियंस यदि आपका कोई है तो उसकी डिटेल आप देंगे और सर्टिफिकेट भी इस Application Form के साथ आपने अटैच करना है। इसके बाद पॉइंट नंबर दस के ऊपर यदि आप पहले से गवर्नमेंट सेवा में हैं, गवर्नमेंट सर्विस में हैं पहले से और इस भर्ती के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यस लिखते हुए आपने अपनी पोस्ट का नाम बताना है जिस पोस्ट पर आप पहले से काम कर रहे हैं, किस पे स्केल में काम कर रहे हैं और आपकी डेट ऑफ अपॉइंटमेंट क्या है गवर्नमेंट सर्विस में। इसके बाद डिक्लेरेशन है तीन पॉइंट की, इसको एक बार रीड कर लें। उसके नीचे आपने डेट और प्लेस ज़रूर डालना है। सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट के ऊपर आपने सिग्नेचर करने हैं और नेम के आगे आपने फुल नेम आपने कैपिटल लेटर्स में लिख देना। एक बॉक्स बना है, इस बॉक्स में थंब इंप्रेशन यानी कि अंगूठे का निशान लगाना है। जो फीमेल कैंडिडेट हैं वो लेफ्ट थंब इंप्रेशन, जो मेल कैंडिडेट हैं वो लेफ्ट लगाएंगे और जो फीमेल कैंडिडेट हैं वो राइट थंब इंप्रेशन लगाएंगे। इसके बाद इस भर्ती के जो Application Form है इसके साथ आपने डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लगाने हैं। दसवीं बारहवीं ग्रेजुएशन यदि आपके पास है ये लगाएं, रेजिडेंस सर्टिफिकेट ज़रूर लगाएं, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन का यदि आपका कोई है तो लगाएं, रिजर्व, रिजर्व कैटेगरी का जैसे S C S T O B C आपका कोई है वो लगाएं, आधार कार्ड की, ये सभी जो प्रमाण पत्र आपने की फ़ोटोकॉपीज़ आपने लगानी है वो सेल्फ अटेस्टेड करके लगानी है। एक लिफाफा आपने लगाना है, उस लिफाफे के ऊपर आपने अपना पता लिखकर एक लिफाफा लगाना है। ये इनक्लोजर की लिस्ट है, आपने क्या-क्या इस Application Form के साथ क्या-क्या लगाना है। तीन फोटोग्राफ्स आपने लगानी है, एक Application Form के ऊपर पेस्ट हो जाएगी और दो आपने एडिशनल स्टेपलर कर देनी है। और पॉइंट नंबर दस के ऊपर जो महत्वपूर्ण जानकारी है, सौ रुपये की फ़ीस कटेगी आपकी, सौ रुपये का पोस्टल ऑर्डर बनवा सकते हैं या आप डीडी बनवा सकते हैं। पोस्टल ऑर्डर आपको बैंक, पोस्टल ऑर्डर के लिए आपको डाक खाने से आपको मिल जाएगा और डीडी बनवाने के लिए आपको किसी भी नेशनल नेशनलाइज जो बैंक होगा वहां आप जाकर सौ रुपये का ड्राफ्ट बनवा सकते हैं। इंडियन पोस्टल ऑर्डर और डिमांड ड्राफ्ट आपने सौ रुपये का commandant command hospital EC Alipore Kolkata seven triple zero two seven की फेवर में बनवाना होगा। इसके नीचे फिर एक सिग्नेचर का कॉलम बना है, सिग्नेचर जरूर करें और इसके नीचे अपना नाम लिख दें। इस प्रकार आप इस Application Form को पूर्ण करके और तमाम दस्तावेज लगाकर जो एनक्लोजर की लिस्ट लगी है दस, इसको पूर्ण करते हुए अपने Application Form को एक लिफाफे में डालकर और उस लिफाफे के ऊपर आप लिखेंगे application for the post of और कैटेगरी, और जो एड्रेस पर आपने अपना Registered Post से भेजना है वो एक बार नोट कर लें। To the commandant command hospital EC Alipore Kolkata seven triple zero two seven West Bengal. इस पते के ऊपर आपने Registered Post साधारण डाक के माध्यम से अपना Application Form जो है Registered Post और स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजना है, साधारण डाक के माध्यम से नहीं भेजना है, अन्य कोई माध्यम से नहीं भेजना है, केवल और केवल स्पीड पोस्ट और Registered Post के माध्यम से अपना Application Form भेज देना है। ये Application Form आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, वहां से भी आप डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हैं। इस प्रकार के नए नए जॉब नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करते रहें ताकि आपको भर्तियों से संबंधित हर छोटी बड़ी अपडेट इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले मिलती रहे। धन्यवाद।